सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि कैसे आप अपने YouTube channel के लिए एक परफेक्ट banner बना सकते हो। परफेक्ट banner कहने का क्या मतलब है? तो परफेक्ट banner कहने का मतलब है कि भाई आपका जो banner का साइज होना चाहिए वो एक प्रॉपर साइज होना चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं, एक ऐसा साइज बना देते हैं जो कि mobile में तो अच्छे से दिख रहा है, लेकिन जैसे ही उसे हम टैबलेट में ओपन करते हैं तो वो जो है banner अच्छा नहीं दिखता। जैसे ही हम इसको टीवी में ओपन करते हैं तो वो जो है आपका banner अच्छा नहीं दिखता। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट एक साइज बताऊंगा और साथ में मैं आपको कुछ इस तरीके का कुछ इस तरीके का channel banner भी बना के दिखाऊंगा कि कैसे जो है आप कुछ इस तरीके के channel banner को बना सकते हो एक परफेक्ट साइज में, जिसको कि अगर आप अपने मोबाइल फोन में देखो तो भी अच्छा दिखेगा, अगर आप अपने लैपटॉप में देखो तो भी अच्छा दिखेगा, अगर आप उसे टैबलेट में देखो तो भी अच्छा दिखेगा और अगर आप उसे टीवी में देखो तो भी अच्छा दिखेगा। क्योंकि आज के टाइम पे आपके वीडियो को लोग मोबाइल फोन में भी देखेंगे, टैबलेट में भी देखेंगे, लैपटॉप में भी देखेंगे और टीवी में भी देखेंगे। चारों चीजों में देखते हैं, क्योंकि आजकल जो है वाईफाई सब लोग लगा लेते हैं तो टीवी से भी बहुत लोग देख लेते हैं। तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा, हर एक चीज आपको एकदम बारीकी से बताऊंगा, तो वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अभी आपको बगल में मोबाइल फोन का स्क्रीन शो हो रहा होगा, यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक पहले से जो है ना चैनल का banner बनाकर रखा है, यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके का। तो मैं आपको जो है यहाँ पर कुछ इसी तरीके का जो है एक channel banner बनाकर दिखाऊंगा। ये जो channel banner है जो मनोज देव का यूट्यूब चैनल का banner है उससे भी मैच करता है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो ये भी एक channel banner देख सकते हो, मैंने ये भी बनाया है, तो ये भी काफी हद तक अच्छा है। और जो भी इस वीडियो में इक्विपमेंट यूज करूंगा, जो भी मैं यहाँ पर फोटोज या फिर पीएनजी या फिर जो भी चीजें बोलो, जो भी चीजें मैं यहाँ पर यूज करूंगा वो सब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाकर इजीली रूप से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि इस banner को बनाने के लिए आपको कौन सा एप्लीकेशन का हेल्प लेना है। तो इस banner को बनाने के लिए मैं pixellab का यूज करूंगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो ये pixellab एप्लीकेशन है, मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद सबसे पहले कुछ इस तरीके का आएगा, आपको सिंपली से कैंसिल कर लेना है। कैंसिल करने के बाद जो न्यू टेक्स्ट है उसको आपको सिंपली से डिलीट कर देना है, ठीक है। अब मैं अपने मोबाइल को रोटेट करता हूं। रोटेट करने के बाद मैं आपको बताता हूं ताकि जो भी चीजें मैं बताऊं आपको जो है अच्छे से समझ में आए। सो गाइस अभी आप देख सकते हो मैंने अपने फोन के रोटेट कर दिया। अब रोटेट करने के बाद जो सबसे पहला काम करना है, जो सबसे पहला काम आपको यहाँ पर जो है थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद इमेज साइज पर क्लिक कर देना है और यहां से जो है ना आपको इमेज का एक साइज सेलेक्ट कर लेना है। तो कस्टम पर क्लिक करेंगे और यहां से आप YouTube channel banner पर क्लिक करेंगे और यहां से ओके पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। ये हो गया सबसे पहला काम, ठीक है। सबसे पहला काम यही करना है। अब यहाँ पर क्या करना है, दूसरा काम क्या करना है, प्लस के आइकन पर क्लिक करो, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करो और यहाँ पर आपको मैं एक फोटो दे दूंगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाकर उस फोटो को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना।
तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस तरीके का फोटो को सिलेक्ट किया, इसको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना, आपको सिंपली से यहाँ पर टिक कर देना है। कुछ इस तरीके से आएगा। इस तरीके से आने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है रिलेटिव पोजीशन जो है आपको इसको कुछ नहीं करना, सिंपली से यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर एक साइज दिखेगा, ठीक है। तो आपको साइज को जो है ना यहाँ पर 100% कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो रिलेटिव साइज लिखा हुआ है, विड्थ को आप 100% कर दोगे कुछ इस तरीके से और आप यहाँ पर टिक कर दोगे। ये हो गया। अब यहाँ पर क्या करना है, देखो जो चीजें मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, इस वीडियो में, इस फोटो में मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये फोटो किस तरीके का है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो इस फोटो को, इस फोटो में आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का लगा हुआ है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है आपको यहाँ पर चले जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है, शेप पर क्लिक कर देना है और यहाँ से जो है ना आपको शेप ले लेना है। शेप आपको कैसे ले लेना है, रेडियस को थोड़ा सा इस तरीके से बढ़ा दोगे। रेडियस को बढ़ाने के बाद आपको इसका कलर सेलेक्ट कर लेना है, कुछ इस तरीके का मैं कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर टिक कर देता हूँ। इसको आपको थोड़ा सा ऐसे करके रोटेट कर देना है, ठीक है। रोटेट करने के बाद मैं कुछ इस तरीके से ऐसे कर देता हूँ और इसको करने के बाद मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा देता हूँ। आप ध्यान से देखिएगा कि मैं कैसे लगा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से ऐसे करके लगा देता हूँ। लगाने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, टू बैक पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये देख सकते हैं बैक में चला गया, सॉरी इसको हिल ना जाए इसलिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक कर देना और इसको लॉक कर देना, ठीक है। लॉक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इसको ऊपर कर, ऊपर की ओर कर देना है और यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब इसको क्या करना है, इसका एक और कॉपी बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कॉपी लिखा हुआ है, सिंपली से आपको कॉपी बना लेना है। कॉपी बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके से इसको ऐसे करके इसको रोटेट थोड़ा सा कर देना है और रोटेट करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से बना लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको बना लेना है। अब बनाने के बाद दोनों हो लग गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करके आपको इन दोनों को कर देना है लॉक, ठीक है। इन दोनों को कर देना है लॉक। लॉक हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक सबसे पहले आपको अपना एक फोटो को अपलोड करना है, ठीक है। फोटो को तो मैं क्या करता हूँ, प्लस के आइकन पर क्लिक करता हूँ, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं एक फोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो भाई मैं ये वाला फोटो को ऐड करने वाला हूँ, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। ये वाला फोटो देख सकते हो कितना ज्यादा बड़ा आ गया। तो इसको आपको कुछ इस तरीके से ऐसे करके छोटा कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर छोटा करके आप यहाँ पर इस तरीके से एडजस्ट कर लोगे। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लेता हूँ। हाँ, ये देख सकते हो मैंने इसको एडजस्ट कर लिया। अब ये चीज हो गई। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर एक यूट्यूब का पीएनजी लोगो देना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये फोटो मैंने लगा दिया। यहाँ पर बैकग्राउंड में देख सकते हो यूट्यूब का जो है ना पीएनजी लोगो यहाँ पर लगा हुआ है। तो उसको आपको सबसे पहले यहाँ पर लगाना है। तो उसको लगाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं यहाँ पर जाता हूँ। यहाँ पर जाने के बाद अब आपको क्या करना है, प्लस के आइकन पर वापस से क्लिक कर देना है और यहाँ पर फ्रॉम गैलरी और आपको जो है कि यूट्यूब का पीएनजी ले लेना है। तो चलिए मैं ये वाला ले लेता हूँ। ये वाला लेने के बाद सिंपली से मैं इसको कुछ इस तरीके से कर देता हूँ। इसको करने के बाद अब आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके से आपको रोटेट, रोटेट कर देना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक लगा देता हूँ। लगाने के बाद मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसका ऑपेसिटी को मैं कम कर देता हूँ।
सिंपली से कुछ इस तरीके से आपको ओपेसिटी को कम कर देना है, बारह या तेरह कर सकते हो, इसको बाद में भी आप घटा बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब ये चीज हो गई। अब आपको क्या करना है, इसको टू बैक कर देना है ताकि पीछे में चला जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं टू बैक पर क्लिक कर देता हूँ, ये चला गया पीछे में। अब आपको इसको एक और कॉपी कर लेना है, कॉपी करने के बाद कुछ इस तरीके से सेट कर लेना है, एक और कॉपी करना है और इसको भी कुछ इस तरीके से आपको सेट कर लेना है, ठीक है। तो तीनों को आपको कुछ इस तरीके से सेट कर लेना है। सेट करने के बाद तीनों को आपको टू बैक पर क्लिक कर देना है, कुछ इस तरीके से टू बैक, टू बैक पे तीनों चला गया। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर देख सकते हो अपने चैनल का नाम लिखना है। यहाँ पर देख सकते हो चैनल का नाम लिखा हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर चैनल का नाम लिखता हूँ। चैनल का नाम लिखने के लिए क्या करना है, आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है, टेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर अपने चैनल का नाम लिख लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, मैं यहाँ पर अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ। तो सिंपली से मैं लिख देता हूँ यहाँ पर गोपी और लिख देता हूँ क्रिएटर, कुछ इस तरीके से। अब मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद मैं कुछ इस तरीके से बड़ा कर दिया। अब यहाँ पर मैं ए पर क्लिक करूंगा और सबसे पहले मैं इसका फॉन्ट चेंज करूंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं इसका फॉन्ट चेंज करूंगा। तो फॉन्ट में मैं ये वाला रखने वाला हूं, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने लिख दिया गोपी और क्रिएटर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो एक और चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देख सकते हो जो गोपी का कलर है वो व्हाइट है और जो क्रिएटर है वो येलो कलर का है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ सिंपली से कुछ इस तरीके से कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ इसमें थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा हमको कुछ प्रॉब्लम लग रही है। तो मैं क्या करता हूँ इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर क्लिक करता हूँ और इसको कुछ इस तरीके से कर देता हूँ और इसको और भी ज़्यादा अंदर कर अंदर की ओर कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो अब पहले के जैसा हो गया। अब मैं क्या करता हूँ इसको भी लॉक कर देता हूँ। देखो जो भी चीजें आप यहाँ पर बना रहे हो ना सबको आप लॉक करते जाओ ताकि हिले डुले नहीं, ठीक है। अभी आपको इसका कलर चेंज करना है, तो कलर चेंज करने के लिए अब आपको क्या करना है, गोपी को व्हाइट ही छोड़ दे और क्रिएटर का कलर हमको चेंज करना है। तो सबसे पहले हम कलर पे जाते हैं, यहाँ पर क्रिएटर को हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर इसका कलर हम ये इस तरीके के कर देते हैं। अभी मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ। यहाँ पर ये चीज हो गई। अब आपको जो मेन इंपॉर्टेंट काम है वो क्या है, इसका बैकग्राउंड का जो कलर है ना उसको आपको ब्लैक करना है, ठीक है। तो बैकग्राउंड का कलर कहाँ से ब्लैक होगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर देना है, कलर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हो जो पहले का जो यहाँ पर है कुछ उसी तरीके से यहाँ पर भी आ गया, लेकिन अभी भी इसमें कुछ कुछ चीजें ऐड करना बाकी है, ठीक है। तो वो भी ऐड करना है, उसको हम कैसे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं वो भी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है ना एक लो, लोगो है, पीएनजी है, जिसमें फे, फेसबुक वगैरह का, यूट्यूब का इस तरीके का लोगो है। तो मैं क्या करता हूँ प्लस के आइकन पर क्लिक करता हूँ, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक रखा है, वो चीज मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला। तो मैं इस पर टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद मैं कुछ इस तरीके से इसको बहुत ज्यादा छोटा कर लेता हूँ और छोटा करने के बाद मैं यहाँ पर इसको लगा देता हूँ कुछ इस तरीके से। यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसका पोजीशन को सही जगह पर सेट करेंगे। तो कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर सेट कर लेता हूँ।
तो मैंने इसको पूरी तरीके से सेट कर लिया। अब इसका मैं कलर का क्या कर देता हूँ, कलर है व्हाइट, तो यहाँ पर कलर पे क्लिक करना है और इसको इनेबल करके मैं यहाँ पर इस कलर को व्हाइट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हो, अब मैं इसको टिक कर देता हूँ। यहाँ पर करने के बाद आपको क्या करना है, इसको भी आपको लॉक कर देना है, जो भी चीज आप बना रहे हो लॉक कर दो। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करता हूँ, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर जो यूट्यूब का लोगो है उसको भी आपको यहाँ पर लगाना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको सिंपली से छोटा कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से, बहुत ज़्यादा आपको छोटा कर लेना है। और छोटा करने के बाद मैं यहाँ पर रोटेट कर देता हूँ। रोटेट करने के बाद आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हाथ से नहीं लगेगा तो सिंपली से आप पोजीशन पर क्लिक करना, पोजीशन पर क्लिक करके आप जहाँ चाहोगे आप वहाँ पर इसको लगा सकते हो। अगर आपको साइज भी कम या फिर ज़्यादा करना है तो आप यहाँ पर साइज को भी कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं तीन कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। और इसको अब मैं साइज को सही कर लेता हूँ, जहाँ पर लगाना है आप सिंपली से आप यहाँ पर लगा सकते हो। पोजीशन पर क्लिक करो और यहाँ पर कुछ इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें लग गई। अब लगने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ इस तरीके से कुछ ज़्यादा ही टेढ़ा हो गया तो मैं इसको थोड़ा सा और सीधा कर लेता हूँ। तो सीधा करने के लिए आप यहाँ से भी कर सकते हो, देखो रोटेट है, आपको सिंपली से यहाँ पर इस तरीके से कर सकते हो कुछ इस तरीके से, हाँ माइनस पच्चीस। अब इसको क्या करना है, अब आपको इसको एक और कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद जो ये वाला साइज है ना उसको आपको यहाँ पर लाना है, ठीक है। तो आपको सिंपली से सबसे पहले इसको सिलेक्ट कर लेना है। अब सिलेक्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है कुछ इस तरीके से, और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर ला देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इसका पोजीशन से पोजीशन पर क्लिक करके यहाँ पर ले जाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ले गया, हाँ अब ये हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा थोड़ा करके नीचे की ओर ला देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप इसको एडजस्ट करेंगे, आप अपने अनुसार से थोड़ा सा समय देंगे बहुत अच्छा बनेगा। मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी बना रहा हूँ इसलिए थोड़ा बहुत इसमें प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इसको भी लगा दिया। तो अभी आप देख सकते हो पहले पहले वाला जो थंबनेल है उसके हिसाब से बहुत सारा चीज़ इसमें मैंने लगा दिया है। अभी यहाँ पर एक दो चीज़ें और भी लगानी है, तो उसको आपको कैसे लगाना है, ये हो गई जो ये जो साइज आपको दिख रहा है, जो ये साइज आपको दिख रहा है, ये जो साइज है ना वो प्रॉपर तरीके से बता रहा हूँ मोबाइल में काम करेगी, ठीक है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको कलर चेंज करके दिखा देता हूँ, क्योंकि कलर के हिसाब से आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है। ये जो यहाँ पर आपको लाइन दिख रही है, ये जो लाइन और ये जो लाइन, ये जो पूरे दोनों इस इन दोनों लाइन के बीच में जो भी चीजें आप रखोगे वो मोबाइल फोन में दिखेगी, और इसमें जो भी चीजें आप रखोगे वो जो है आपको टैबलेट में, लैपटॉप में या फिर टीवी में दिखेगी, ठीक है। लैपटॉप में आपको यहाँ से इतना सा दिखेगा, ठीक है, जहाँ पे आप दिख रहे हो ना इतना सा दिखेगा। और जो टीवी अगर आप लैपटॉप वगैरह में देखोगे, डेस्कटॉप में देखोगे तो आपको ये पूरा दिखेगा। तो इसीलिए मैंने इस पे सबसे पहले मोबाइल में जो भी एडिटिंग होती है वो चीज़ें को मैंने यहाँ पर कर लिया। और इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसके बाद अपने जो लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के लिए है उसको मैं यहाँ पर कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको कलर को कर देता हूँ चेंज। अब क्या करना है, अब आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है फ्रॉम गैलरी। यहाँ पर जो है मैं ये वाला चीज को मैं यहाँ पर ऐड करने वाला हूँ, तो इसको ऐड करने के लिए आपको कुछ इस तरीके से क्लिक कर देना है। यह चीज़ अगर आपको पता नहीं चल रही है तो आप इसका कलर चेंज करके भी आप कर सकते हो, बाद में आप इसका कलर सही कर लेना। तो यहाँ पर देख सकते हो इसको मैं कलर को कुछ इस तरीके से लगा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लगा दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं इसको एक और कॉपी बना लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। सिंपली से मैं बता रहा हूँ कि कैसे आपको करना है। कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इस तरीके से रोटेट कर देता हूँ। रोटेट करने के बाद मैं इसको भी यहाँ पर लगा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो दोनों को मैंने लगा दिया यहाँ पर कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर देख सकते हो कि लाइनिंग लाइनिंग सा है, तो वो भी आपको लगाना है, तो उसको आपको कैसे लगा सकते हो उसके लिए मैं, मैं बताता हूँ। प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है और ये लाइनिंग लाइनिंग वाला है वो भी मैं आपको दे देता हूँ। सारा चीज़ का मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इजीली रूप से डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। तो ये देख सकते हो कुछ इस तरीके का है। तो इस तरीके का है तो आपको सिंपली से कुछ इस तरीके से इतना कर को क्रॉप कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसको क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद मैं इसको कुछ इस तरीके से छोटा कर देता हूँ और यहाँ पर देखो ये चीजें वापस से हिल गई। तो जो भी चीजें आप लगाओ आप ध्यान से जो है इसको लॉक कर दो, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको कुछ इस तरीके से लगा दिया और इसका कलर आपको व्हाइट कर लेना है। तो कलर पे आप क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से और इसको इनेबल करेंगे और इसका कलर जो है आप यहाँ पर व्हाइट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसका कलर को भी चेंज कर लिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर टू बैक पर भी क्लिक कर सकते हो। सिंपल से टू बैक पर क्लिक कर दोगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पर देख सकते हो। अब इसको जो है एक और बार आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करके आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो है इसको लगा देना है कुछ इस तरीके से। अब आपको इसको भी टू बैक पर क्लिक कर देना है। तो मैंने इसको भी टू बैक पर क्लिक कर दिया। आप देख सकते हो यहाँ पर सारा काम जो है ना हो गया, लगभग में सारा काम हो गया। अभी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ और भी कुछ काम है क्या। तो यहाँ पर देख सकते हो सारा काम यहाँ पर हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो है ना एक जो है इसका कलर चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, कलर पे क्लिक करके ब्लैक कलर कर देता हूँ। तो ये देख सकते हो सिंपल सा सारा चीज बन गया। अब आपको सेव करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आप इसको लॉक कर दो, सारा चीज को देख सकते हो लॉक है। अब लॉक करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, सेव एज इमेज पर क्लिक कर देना है, कस्टम पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर अल्ट्रा पर क्लिक करके आपको सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है। आपका जो बैनर है ना वो प्रॉपर तरीके से सेव हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा सेव हुआ है, ठीक है। तो ये तो पहले का बैनर है, अभी अभी जो मैंने बनाया है यहाँ पर आ गया होगा, देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये आ गया।
इसको भी मैं फेवरेट में डालता हूँ, ठीक है, फेवरेट में डाल दिया। अब मैं क्या करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि कैसा बैनर बना है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये वाला जो बैनर अभी भी मैंने बनाया और ये वाला बैनर पहले से बना था, इन दोनों में आप फ़र्क देख सकते हो कितना ज़्यादा फ़र्क है या फिर क्या है। या फिर अगर यहाँ पर देख सकते हो इसमें थोड़ा सा ये वाला ज़्यादा निकला हुआ है पार्ट, ये वाला पार्ट जो है ज़्यादा निकला हुआ है। तो आप जो है अपने हिसाब से जो है यहाँ पर एडजस्ट करके बनाना, बहुत ही अच्छा बैनर बनेगा। आपको बहुत सारा जो पीएनजी है उसका मैं लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
ठीक है, अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको अपने यूट्यूब चैनल पे कैसे इसको सेट करना है।
सो गाइस, अपने चैनल पर बैनर को सेट करने के लिए आपको जो है सबसे पहले अपने चैनल के लोगो पर क्लिक करना है, ठीक है। लोगो पर क्लिक करने के बाद आपको योर चैनल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप योर चैनल पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक पेन का आइकन दिखेगा, आपको सिंपली से पेन के आइकन पर क्लिक कर देना है। अब पेन के आइकन पर क्लिक करने के लिए यहाँ पर देख सकते हो आपको एक कैमरा का आइकन दिख रहा है, आपको सिंपली से कैमरा के आइकन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर चूज फ्रॉम योर फोटोज पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जहां पे भी अपने गैलरी में फोटोज को रखा है आपको सिंपली उसे सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैंने यहाँ पर रखा है तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरीके से बड़ा आएगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको इस दो अंगुली के सहारे आपको पकड़ के इसको कुछ इस तरीके से आपको छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद अब आपको क्या करना है, जस्ट यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। आपका जो बैनर है वो यहाँ पर सेव हो जाएगा। आपको यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद आप यहाँ पर देखोगे कि आपका बैनर जो है यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। इसके बाद मैं बैक आता हूँ, बैक आने के बाद रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो मेरा चैनल का बैनर जो है सक्सेसफुली यहाँ पर लग चुका है, ठीक है। तो आप जो है कुछ इसी तरीके से आप अपने YouTube चैनल के बैनर को आप अपने चैनल पर सेट कर सकते हो। और मैंने ये भी बताया कि आप जो है कैसे अपने मोबाइल फोन की हेल्प से जो है आप pixellab से जो है कितना अच्छा से अच्छा यहाँ पर बैनर को बना सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। और जितना भी मैंने इस pixellab में जो भी चीजें मैंने यूज किया है वो सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप इजीली रूप से वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए bye bye and take care.